नमस्ते मेरा नाम उज्वल है आप देख रहा है गाड़ेटर दोस्त अज आपको बता है कि देंधर प्लांट लगाने की थी यह देंधरस का प्लांट है आपको इसका छोटा सब अज़र प्लांट लेना चाहेंगे तो तीर या चार रूपे बिल जाएगा पाच रूपे तक इसका छोटा ही प्लांट लगाई है लगे छोटा भी यह पता नहीं रहेगा जो कोड़ का कोड़ होगा इसमें भी बहुत सा मल्टिपल कोलर में आते हैं यह एक बार ब्लूम पे आजाता है तो बहुत सा अच्छा लग पर देखने में लगता है एक पॉट वाला लीजेगा तो पचीश या थीस रूपे बेन पतलब है चोटा सा पॉट्ट यो होता है बीटी का यह परता है दस रूपे वे आपको यह प्लास्टिक के बेग में बिल जागा выс Bennett bead अकिएक दे तो यह भी प्लाइनटाफ़ा राता है आप इसका प्लाइन भी प्लब्द हो जागा ये देंथ फ्लाइने ठापकों जो भी नरसरी में खोजिएगा एक सीनेरेरिया आता है लेकिन वो उचला उजा होता है यह हरा ज्यादा होता है सुनिरेरिया दूसरा रग्ला होता है लेकिन वह प्रिट्र प्लॉटर प्लावर रहता है घिराद आता है इसमें पेट्र और ढैज़क वह होटी लगता है यह ऐसा नहीं रहता है इसने अवह आख देखिए यह जिम भी अछ्चाicias इसमें हमको सबसे अच्छा लाल बाला लगता है लाल कर दियर पूरा रेड़ बे ऐसे तो एक दो ख़लर आपको कहीं बिल जागे रेड़ बाला बहुत कभ रेयर में बिलता है यह भी किसी किसी रशार्ट पे ज्यादा उपलब्द रहता है आपके दर के दर्स अजिके हिसाब से भूबी लेगा इसका प्लांट लगाने इजी टू गुरू प्लांट होता है एक वर लगा दिजिए उसके बिच्छे से फिर प्लांट जरब जाता है और गर्मियों में आप बचा लिए तो बच जाएगा ज्यादा तर मार जाता है लेकिन अगर रस्चेट इरिया में चल लगता है हमारे पास था तो जून जुलाई में कावर दे रहा था यहीं वर साथ के सब्सक्राइब जाता है पूरा से अगर वर साथ में आप बचा लिए तो वह बच जाएगा प्लांट जंतस का प्लांट को किसी भी नर्सरी में यह आपको तीर या चारू पर बतलब छोट जो की एक दब छोटा रहता है वह एक पहिटा बाद फ्लावर देगा इसके एक अबला वे एक फ्लांट लगा है जाहे दो तिर प्लांट लगाईगा तो ज्यादा फूसी बच जाएगा और दो चार बार पिंच कर दे जिसे और घंडा बन जाए यह सब पिंच किया हुआ प रखनेका ठिक्ता है अप जितना खाद ज़्याधा तेगा मतलब जयादा थ्यस्ते न चाही लुए शो और अधीका पर लागाएगा इए ओंधा भी यह दो प्लावर दे का लांट आप इसमें वह फंगस लगने का तर रहाता है। तो फंडर साइब का एस्प्रे करना होता है दस या बीस दिन पर लेकिन यही है जो इसका फ्लावर ज्यादा दिन तक ठिकता रही है एक फ्लावर जैसे ही हाटे तो आप उसको पीज कर दे बतलब हाटा दे वहां से नहीं तो वह बीज बड़े में अप्रास सवय बैतित करने नलकेत वह लगता है ज्यादा तरह बेता उंजह घ्लावर के चकर में पूराप्लाट सुक्री के सब्सें अकल करें होता है पानी तो रोगा देना होगा पानी के लिए तो बार लुत थ suburbs to search वान्ला घॉसको रखना होगा है इसको पतलब प्लांट को ईससे इसका प्लांट लग जाए इसका प्लांट ज्यादा देर द्धूब में भीरा सकते हैं और ठंड का धूब तो ऐसे भी कभी होता है यह सिर्फ इस बहरें से फ्लावर देते-देते आप इसको आगास से लेके सितम मतलब वही अगास से से चालो लगाना करेंगे, तो वही फर्वopedिता, जरोवरी तक लगा सकते हैं. ईसका प्लांक उसके बाद सीड़ से भी लगा सकते हैं. अभी इसका सबय होएँ. सीड़ से भी ग्रोब कर सकते हैं. इसके बाद दिसबर के बाद प्लाइंडें करें लगा जो कि बहुत अच्छा रही हुआ नहीं तो लेट हो जागा फिर मार्श अप्रिम्ट इसको अब जाकर नपरिषार में तो फर्वरी में जाकर ईता है यह सब बाहर से जो बाहर से लब व्यक्ताइब लओ उसको पता था सब यह प्लापर जदा रहता है इसको अगर यह पीक हूरस अरह है तो आप 10 दिर पर श्करते रहे इसका पडॉर पर कोई मतलब नहीं है ज्यादा घंबा रह नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप वर्वी का पोस्ट डालते रहे 5-7 दिर में, इसका बीट्टी बढ़ा रहे 50-50%, बतलब गाड़े रहे 50%, वर्वी का पोस्ट विलाही के बढ़ा है, क्योंकि जेतरा ज्यादा बढ़ी का पोस्ट रहे तो इतरा ही जल्दी यह फ्लावर देगा, और फ्लावर देरे के बाद इसको सुख जाला रहता है, या बीज बाला रहता है, लेकिन हाइब्रिज का तो बीज नहीं बनता है, अब देख ले, धनवाद में उजब खुआ है